नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही हैं आपकी, और ये सभी क्लासें याद रखिए आपका प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी, साथ में ही आपको मुख्य परीक्षा में भी फ़ायदा देंगी। और एक बात और बता देता हूँ, जो बच्चे वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर वो इन क्लासों को देखते हैं तो आपका कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेगा, क्योंकि इन क्लासों में हम लोग विस्तार से बात कर रहे हैं। और आपने देखा होगा हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास खत्म कर दिया है, आधु मध्यकालीन भारत का इतिहास भी कवर कर चुके हैं। अब हम लोग आधुनिक भारत का इतिहास कवर कर रहे हैं। और इसमें पिछली क्लास में आपने देखा होगा कि हमें पढ़ना क्या क्या है, कौन कौन से टॉपिक हमें पढ़ना है, उन पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसमें पूरे आपका जो भी प्रीलिम्स का सिलेबस है सभी क्लासें उसमें आपको मिल जाएंगी। चलिए फिलहाल हम लोग यूरोपीय वाणिज्यिक कंपनियों का भारत में आगमन देखते हैं। और इस टॉपिक से आप देखिए कि आपकी परीक्षाओं में एक दो क्वेश्चंस हर साल आते रहते हैं, कम से कम बता रहा हूं। और आप देखिए वही अंग्रेज, आप देखिए कि यूरोपीय कंपनियां आतु, आती तो हैं बिजनेस करने के लिए, व्यापार करने के लिए, लेकिन अंग्रेज यहीं शासन करने लगते हैं और हमें लूटने लगते हैं। और आप देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस तक लूटते रहते हैं। तो मध्यकाल में भारत और यूरोप के व्यापारिक संबंध थे मसाले और विलासिता की वस्तुओं का व्यापार, और यह व्यापार मुख्यतः भारत के पश्चिमी समुद्र तट से लाल सागर और पश्चिमी एशिया के माध्यम से होता था। और आपको बता दूं कि हमारे देश में जो मसाले थे, दक्षिण भारत में खासकर आप देखिए, इनका मांग आप देखिए विदेश, विदेशों में बहुत सारी थी। और आप देखेंगे कि हमारे यहाँ जो कपड़े बनते थे उनकी भी मांग विदेशों में बहुत थी। भारत में यूरोपियों के आगमन का एक प्रमुख कारण मुगलों द्वारा समुद्री मार्ग की उपेक्षा थी, और इसके साथ ही साथ भारत के साथ यूरोपीय अपना सीधा व्यापारिक संबंध स्थापित करना चाहते थे। भारत के पश्चिमी तट पर अरबों का आधिपत्य था, जो भारत व यूरोप के मध्य बिचौलिए के रूप में पूरा ला, पूरा लाभ अपने पास रख लेते थे। अतः अरबों के व्यापारिक प्रभुत्व को समाप्त करना भी इसका एक कारण रहा है। एक तरह से आप लोग सीधा से समझ लीजिए, मान लीजिए कि आप लोग किसी को, कोई बिजनेस है, आप देखिए कहीं व्यापार कर रहे हैं, और आप देखेंगे कि अगर आप लोगों को वहाँ व्यापार करने के लिए बिचौलियों को कुछ कमीशन देनी पड़ रही है, तो अंग्रेजों के साथ भी ऐसा ही था। अंग्रेज भारत में व्यापार करने आ रहे थे, कंपनियां ये सभी, और आप देखिए अरबों का एक तरह से, और या आप देखिए कि मुस्लिम शासकों का हमारे ऊपर एक तरह से राज चल रहा था, तो उन्हें कुछ इन्हें देना पड़ता था, समझ रहे हैं, कमीशन के रूप में, तभी ये व्यापार कर पाते थे।
भारत में यूरोपीय व्यापारी कंपनियों के आगमन का अगर क्रम देखें अगर आप लोग, तो पुर्तगीज सबसे पहले आते हैं, फिर डच आ जाते हैं, अंग्रेज आ जाते हैं, ड्रेन आ जाते हैं, डेन के बाद फ्रांसीसी आ जाते हैं, स्वीडिश आ जाते हैं। और एक, एक क्रम भी आप लोगों को याद रखना है, इस क्रम से भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है और क्रम से लगाने के लिए पूछ लेता है। तो आप देखेंगे चौदह सौ अंठानवे में पुर्तगाली कंपनी का भारत आगमन होता है। कब? चौदह सौ अंठावन में। सोलह सौ में आप देखेंगे कंप-, अंग्रेजी कंपनी की स्थापना होती है। सोलह सौ दो में डच हॉलैंड कंपनी का आगमन होता है। सोलह सौ सोलह में आप देखेंगे डेनिश कंपनी का आगमन होता है। सोलह सौ चौंसठ में आप देखेंगे फ्रेंच कंपनी की स्थापना होती है और सत्रह सौ इकतीस में स्वीडिश कंपनी का आगमन होता है। तो इन सभी डेटों को आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। आप देखिए चौदह सौ अंठानवे पुर्तगाली, सोलह सौ में अंग्रेजी कंपनी, सोलह सौ दो में डच, सोलह सौ सोलह में डेनिश कंपनी का, और फिर आप देखेंगे सोलह सौ चौंसठ में फ्रेंच कंपनी और सत्रह सौ तिहत्तर में, सत्रह सौ इकतीस में, माफ करिए सत्रह सौ तिहत्तर नहीं इकतीस में आप देखेंगे किसका, स्वीडिश कंपनी का आगमन होता है। और भारत में पुर्तगालियों का सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे में आए और सबसे अंत में वापस गए। तो कहने का मतलब सीधा सा ये है कि भारत में सबसे पहली पुर्तगाली आते हैं चौदह सौ अंठानवे में और सबसे बाद में जाते हैं। गोवा पर आप देखिए कि इनका सबसे बाद में ये गोवा को छोड़ते हैं। अंग्रेज पहले ही उन्नीस सौ सैंतालीस में भाग चुके थे। चौदह सौ छियासी में पुर्तगाल के नाविक बार्टोलोमेयो डियाज ने कैप ऑफ गुड होप की खोज कर डाली थी। इस नाम को भी याद रखिए, इस खोज को भी याद रखिएगा। स्पेन की सहायता से इटली के नाविक कोलंबस ने चौदह सौ बानवे में अटलांटिक महासागर की जोखिमपूर्ण यात्रा प्रारंभ की और अंततः चौदह सौ चौरानवे में अमेरिका महाद्वीप की खोज कर डाली थी। इसने एक नए महाद्वीप की खोज कर डाली थी। एक और बात बता देता हूं आपको, क्या देखें कि ये आया किसके लिए था? ये आया था, ये आया था भारत की खोज के लिए देख रहा था, लेकिन आप देखिए भारत को खोजते खोजते रास्ता भटक जाता है और ये आप देखिए कि अमेरिका को खोज लेता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और अमेरिका एक तरह से आप कहिए भारत के रास्ते की खोज कर रहा था। फिर आप देखेंगे कि पुर्तगालियों की बात करें तो पुर्तगाली पुर्तगीज राजकुमार हेनरी द नेविगेटर ने लंबी समुद्री यात्रा को संभव बनाने के लिए दिक् सूचक यंत्र और नक्षत्र यंत्र के द्वारा गणनाएं करने वाली तालिकाओं और सारणियों का निर्माण कराया और जिससे समुद्र की लंबी यात्राएं संभव हो सकी। चौदह सौ अंठानवे पुर्तगाली नाविक वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी। वैसे आप लोगों को एक बात बताता हूं, देखिए मुझे लगता है कि ये गलत लिखा हुआ है, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप सभी जानते हैं कि भारत की खोज क्या, भारत तो बहुत सालों पहले से था, हजारों साल पहले से था।
भारत आने वाले रास्ते की खोज की है वास्को डी गामा ने, ना कि भारत की। लेकिन क्या करें, आप देखेंगे कि आपके जो बोर्ड हैं वो भी सही इसे मानते हैं, तो आप लोग जरूर आंसर दिया करिएगा, आप लोग इसी को लगाया करिएगा, ठीक है। अगर भारत आने वाले रास्ते की खोज किसने की थी पुर्तगाली में, पुर्तगाली नाविक ने, तो वास्को डी गामा ने। या भारत की खोज किसने की थी, तो याद रखिए वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे में। प्रथम पुर्तगीज तथा प्रथम यूरोपीय यात्री वास्को डी गामा नब्बे दिन की समुद्री यात्रा के बाद अब्दुल मनीर नामक गुजराती पथ प्रदर्शक की सहायता से चौदह सौ अंठानवे को कालीकट कथकाडाबू भारत के समुद्री तट पर उतरा था। और कालीकट के शासन शासक जमोरिन ने वास्को डी गामा का स्वागत किया, लेकिन कालीकट के समुद्र तटों पर पहले से ही व्यापार कर रहे अरबों ने इसका विरोध किया था। वास्को डी गामा ने भारत में काली मिर्च के व्यापार से साठ गुना अधिक मुनाफा कमाया और जिससे अन्य पुर्तगीज व्यापारियों को भी प्रोत्साहन मिला। यानी कि कहने का मतलब है कि आप देखिए कि यहां से वो व्यापार काली मिर्च ले गया अपने देश और उसने व्यापार किया और आप देखिए उससे साठ गुना फायदा हुआ, साठ गुना मुनाफा हुआ। और आप एक तरह से सीधी सी बात कर लीजिए कि आप लोग किसी क्षेत्र में जाते हैं, वहां व्यापार करते हैं और आपको साठ गुना लाभ होता है और आपके पड़ोसियों को मालूम चलता है या किस कहीं और किसी को मालूम चलता है कि आप उतना लाभ कमा रहे हैं, तो अब फिर आपने देखा होगा कि वहां के व्यक्ति और भी व्यक्ति वहां व्यापार करने के लिए जा पहुंचेंगे। तो यही भारत के साथ भी हुआ। वास्को डी गामा को साठ परसेंट लाभ हुआ, साठ गुना। पुर्तगाली के दो प्रमुख उद्देश्य थे, एक अरबों और वेनिस के व्यापारियों का भारत से प्रभाव समाप्त करना और ईसाई धर्म का प्रचार करना। मुस्लिम भी इसी उद्देश्य से आए थे, लूटपाट और आप देखिए अपने धर्म का प्रचार करने, तो इनका भी यही उद्देश्य था। पंद्रह सौ तीन में अल्वेज कैब्राल के नेतृत्व में द्वितीय पुर्तगाली अभियान कालीकट पहुंचा और जहां उसने एक अरबी जहाज को पकड़कर जमोरिन को भेंट स्वरूप दे दिया। और वास्को डी गामा दूसरी बार उन बार पंद्रह सौ दो में आया और पंद्रह सौ चौबीस में कोची में मृत्यु हो गई इसकी, किसकी? वास्को डी गामा की। पंद्रह सौ नौ में अल्मेडा ने टर्की, गुजरात, मिस्र की संयुक्त सेनाओं को पराजित कर द्वीप द्वीप पर अधिकार कर लिया और द्वीप पर कब्जे के बाद पुर्तगाली हिंद महासागर में सबसे अधिक शक्तिशाली हो गए। क्या हो गए? सबसे शक्तिशाली हो गए। तो पंद्रह सौ तीन में आप देखेंगे पुर्तगालियों ने कोचीन में अपनी पहली फैक्ट्री डाली, तो ये भी पूछ लेता है पुर्तगालियों ने कहाँ अपनी पहली फैक्ट्री डाली थी? कोचीन में। कब? पंद्रह सौ तीन में, जिसका पंद्रह सौ पाँच में दुर्गीकरण कराया गया। और पंद्रह सौ पाँच में केन्नानौर में पुर्तगालियों ने अपनी दूसरी फैक्ट्री स्थापित की। और प्रथम पुर्तगाली गवर्नर अल्मेडा भारत में नीली, नीले पानी की नीति के लिए प्रसिद्ध था, जिसका उद्देश्य हिंद महासागर में पुर्तगाली प्रभुत्व की स्थापना करना था।
और याद रखिए प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? अल्मेडा। ठीक है, अल्फांसो डी कर्क को भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ये पूछ लेगा आपसे, पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? Alfonso de Albuquerque. अल्बुकर्क ने कोचीन को अपना मुख्यालय बनाया और जो 1530 में तब पुर्तगालियों का मुख्यालय था। अल्बुकर्क ने 1510 में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा को छीन लिया, जो कालांतर में भारत में पुर्तगीज व्यापारिक केंद्रों की राजधानी बनाई गई। फिर आप देखेंगे कि अल्बुकर्क के समय में पुर्तगालियों पुर्तगाली भारत में शक्तिशाली नौसैनिक शक्ति के रूप में स्थापित हुए। अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने भारत में पुर्तगालियों की संख्या में वृद्धि करने और उनकी स्थायी बस्तियां बसाने के उद्देश्य से निम्न वर्गीय पुर्तगालियों को भारतीय महिलाओं के साथ विवाह करने के लिए भी प्रोत्साहित किया। यानी कि अब आप देखिए कि यहीं व्यापार भी कर रहे हैं और यहीं विवाह भी करने लगे हैं, समझ रहे हैं। विजयनगर के शासक कृष्णदेव कृष्णदेव राय से अल्बुकर्क के मैत्रीपूर्ण संबंध थे। जो विजयनगर विजयनगर का शासक था कृष्णदेव राय, इसके अल्बुकर्क के से मित्रता थी, दोस्ती थी। और अल्बुकर्क ने फादर लुई को कृष्णदेव राय के दरबार में भेजा था और 1515 में गोवा में अल्बुकर्क की मृत्यु हो जाती है, मौत हो जाती है। अल्बुकर्क ने अपनी सेना में भारतीयों की भी भर्ती की। अब यानी कि आप देखिए कि यहीं से भर्ती शुरू कर दी, आपस में यहीं आप देखिए कि लड़ाना शुरू कर देंगे। भारत आए पुर्तगाली वायसराय नीनो डी कुन्हा ये पंद्रह सौ उनतीस से अड़तीस ने 1530 में कोचीन की जगह गोवा को राजधानी बनाया और अंत तक गोवा पर बनी रहता है इनका अधिकार। और तब भी ये आप देखिए कि आज़ादी के बाद भी ये छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे, जबरदस्ती छुड़ाया गया। डी कुन्हा ने सैन थोमा, मद्रास, हुगली, बंगाल और दीप काठियावाड़ में पुर्तगीज बस्तियों की स्थापना की थी। भारत के पूर्वी समुद्री तट की ओर पुर्तगाली वाणिज्य का विस्तार नीनू डी कुन्हा के काल में हुआ था। और आप देखेंगे बंगाल के शासक महमूद शाह से पुर्तगालियों ने 1534 में चटगांव और सतगांव में अपनी व्यापारिक फैक्ट्री खोलने की अनुमति प्राप्त की, तो अब बंगाल में भी जाने लगे। पुर्तगालियों ने अकबर की अनुमति से हुगली तथा शाहजहां की अनुमति से बंदेल में कारखाने स्थापित किए। और 1542 में आप देखेंगे कि मार्टिन डिसूजा या फ्रांसिस के काल में संत जेवियर का दक्षिण भारत आगमन हुआ। पुर्तगालियों ने हिंद महासागर से होने वाले व्यापारिक व्यापार पर एकाधिपत्य प्राप्त कर यहाँ से गुजरने वाली अन्य जहाजों से कर की वसूली की। यानी कि आप समझ रहे हैं, ये आए थे खुद व्यापार करने के लिए और इन्होंने आप देखेंगे हिंद महासागर पर एकाधिकार कर लिया और यहाँ से अगर दूसरे लोगों का जहाज गुजरता तो उससे कर लेने लगे, टैक्स लेने लगे। और आप देखिए कि अब उन्हें एक तरह से आप कहिए कि अपने देश से पैसा लाने की जरूरत नहीं पड़ रही, अब यहीं से टैक्स ले रहे हैं, यहीं से खरीदारी कर रहे हैं और प्रॉफिट अपने देश में भेज रहे हैं।
फिर आप देखेंगे कि पुर्तगालियों ने कार्टज आर्मेडा काफिला पद्धति के द्वारा भारतीय तथा अरबी जहाजों को कार्ट या परमिट के बिना अरब सागर में प्रवेश वर्जित कर दिया। यानी कि कहने का मतलब ये है कि अब आप देखिए कि अरब सागर में किसी को जाना है जहाजों को, तो उसे परमिट लेना होता था इनसे। पुर्तगालियों ने काफिला प्रणाली के अंतर्गत छोटे स्थानीय व्यापारियों के साथ जहाजों को समुद्री यात्रा के समय संरक्षण प्रदान किया। इसके लिए जहाजों को चुंगी देनी होती थी। पुर्तगाली अधिकार वाले क्षेत्रों से व्यापार करने के लिए मुगल सम्राट अकबर को भी पुर्तगालियों से कार्ट या परमिट परमिट लेना पड़ा। तो आप समझ सकते हैं कि अब राजा को भी, शासक को भी आप देखिए इनकी इजाजत परमिट लेना पड़ रहा है। 1632 में शाहजहां ने पुर्तगालियों की अधिकार से हुगली को छीन लिया। औरंगजेब ने चटगांव के समुद्री लुटेरों का सफाया कर दिया। पुर्तगाली यहाँ से वस्तुओं की खरीद में सोना, चांदी और अन्य अनेक बहुमूल्य रत्नों का प्रयोग करते थे। और आप देखें पुर्तगाली मालाबार कोंकण तट से सर्वाधिक काली मिर्च का निर्यात करते थे और उत्तर पश्चिम भारत में पुर्तगाली राप्टा वस्त्र जिन्स ले जाते थे। पुर्तगाली गोवा, दमन और द्वीप पर 1961 तक शासन किया। 1961 में ये छोड़ के गए भारत को। उन्नीस, आप समझ रहे, चौदह सौ अंठावन में आ जाते हैं और 1961 में जाते हैं। पुर्तगालियों के भारतीय व्यापार के पतन के कुछ कारण हैं। एक तो भारतीय जनता के प्रति धार्मिक असहिष्णुता की भावना इनकी, और गुप्त रूप से व्यापार करना तथा डकैती और लूटमार को अपनी नीति का हिस्सा बनाना, ये भी इनके पतन का कारण बना। अन्य यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों से प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाए, अपर्याप्त व्यापारिक तकनीक थी इनके पास। तो ये क्वेश्चन क्या रहेगा, इन चार पॉइंटों को आप लोग याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आपसे, प्रीलिम्स में पूछ ले। हो सकता है कि आप देखिए कि कई स्टेट एग्जाम होते हैं तीन नंबर के, छह नंबर के, उसमें पूछ ले कि व्यापारिक कंपनियां जो पुर्तगालियों की व्यापारिक कंपनियां हैं, इंटरव्यू में पूछ ले कि इनके पतन के कारण या आप देखिए इनके खत्म होने के कारण, कमजोर होने के कारण क्या थे। तो ये चार पॉइंट आप लोग बता सकते हैं। पुर्तगालियों के भारत आगमन से भारत में तंबाकू की खेती, जहाज निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत होती है। तो पुर्तगालियों ने हमें कुछ दिया भी है, तंबाकू दे दी, तंबाकू की खेती करवाने लगे, जहाज निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस भी शुरुआत हो गई। पुर्तगालियों के साथ भारत में गौथिक स्थापत्य कला का भी आगमन हुआ। भारत में पुर्तगालियों द्वारा स्थापित प्रमुख कारखाने देख लीजिए, कोचीन में 1503, किन्ना नौर में आप देखेंगे 1505, गोवा में 1510, मलक्का में आप देखें 1511, बेसिन में आप देखेंगे 1534। फिर आप देखेंगे डच आते हैं पुर्तगालियों के बाद। दक्षिण पूर्व एशिया के मसाला व्यापारों में सीधे प्रवेश पाने के उद्देश्य से कुछ डच व्यापार डच व्यापारियों ने पंद्रह सौ बानवे में भारतीय व्यापारिक कंपनियों भारतीय व्यापारिक कंपनी का गठन किया और जिसके जिसके पहल पर पहला डच जहाजी बेड़ा पंद्रह सौ पंचानवे में कार्नेलिस हस हसावान के नेतृत्व में हॉलैंड से भारत के लिए चला, जो कैप ऑफ गुड होप होते हुए सुमात्रा बंटाम जा पहुंचा।
और फिर आप देखेंगे पंद्रह सौ, सोलह सौ दो में डच हॉलैंड संसद द्वारा पारित प्रस्ताव से एक संयुक्त डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई और इस कंपनी को डच संसद द्वारा 21 वर्षों के लिए भारत और पूरब के देशों के साथ व्यापार करने के संबंध में अधिकार प्राप्त हो जाता है, अधिकार पत्र प्राप्त हो जा। भारत में शीघ्र ही डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने मसाला व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त कर लिया। एकाधिकार करने का मतलब होता है कि हमारा ही अधिकार, एक ही व्यक्ति का एक ही कंपनी का अधिकार एक तरह से। भारत में डच फैक्ट्रियों की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि पुली पुलीकट स्थित गोल्डिया के दुर्ग के अलावा सभी डच वस्तुओं में कोई भी किलेबंदी नहीं थी। डच ईस्ट इंडिया कंपनी को कंपनी की भारत से अधिक रुचि इंडोनेशिया की मसाला व्यापार में थी। और डचों ने 1605 में मछलीपट्टनम में प्रथम डच कारखाने की स्थापना की। डचों द्वारा भारत में स्थापित कुछ अन्य कारखाने जैसे पुलीकट में 1610, सूरत में 1616 और पिपली बंगाल में प्रथम ये आप देखेंगे 1627, बिमलीपट्टनम में 1641 और करीकल काल में ये 1645, चिनसुरा में सोलह सौ तिरपन, कोचिन में सोलह सौ तिरसठ, कासिम बाजार पटना बालासोर नेगापट्टनम सोलह सौ अंठावन में। फिर आप देखेंगे 1690 में तक डच तक डच गवर्नर का मुख्यालय पुलीकट था और उसके बाद नेगपट्टनम मुख्यालय बना। डचों द्वारा भारत से नील, सोरा, सूती वस्त्र का निर्माण निर्यात किया जाता था, यानी कि ये सब खरीद के अपने देश भेजते थे या किसी और देश में व्यापार करते थे। आयात का मतलब होता है कि वहां से मंगवाया जा रहा है, खरीद के आ रहा है आयात। निर्यात का मतलब हो जा रहा है। सूरत स्थित डच व्यापार निदेशालय डच ईस्ट इंडिया कंपनी का सर्वाधिक लाभ कमाने वाला प्रतिष्ठान था। और आप देखेंगे डचों द्वारा कोरोमंडल तट वर्ती प्रदेशों से सूती वस्त्र का व्यापार किया जाता था। मालाबार के तटवर्ती प्रदेश से डच मसालों का व्यापार करते थे। डचों ने मसाला के स्थान पर भारतीय कपड़ों के निर्यात पर भी अधिक बल दिया और डचों ने पुलीकट में अपने स्वर्ण निर्मित पेगोड़ा सिक्के का प्रचलन करवाया। डचों ने भारत में पुर्तगालियों को समुद्री व्यापार से एक तरह से निष्कासित कर दिया, लेकिन अंग्रेजों की नौसैनिक शक्ति के सामने डच नहीं टिक सके। क्या नहीं, डच नहीं टिक सके। और सत्रह सौ उनसठ में लड़े गए वेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को परास्त कर दिया, उनकी शक्ति भारत से समाप्त हो जाती है। तो इस युद्ध को भी याद रखिए, जो वेदरा का जो युद्ध हुआ था ना, ये डचों और आप देखेंगे अंग्रेजों के बीच हुआ था। और यहीं से आप देखिए डच का जो डच थे इनका समाप्त हो गए थे, इनकी शक्ति कमजोर पड़ गई थी। सत्रह सौ उनसठ में ये हुआ था, ठीक है।
फिर आप देखेंगे, क्या देखेंगे, भारत में डचों की असफलता के प्रमुख कारण आपसे पूछे तो इसका सरकार के सीधे नियंत्रण में होना, कंपनी के भ्रष्ट एवं अयोग्य पदाधिकारी और कर्मचारी होना। भारत में डच के आगमन के परिणाम स्वरूप यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग निर्यात की सर्वोच्च स्थिति में पहुंच गया था। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा, क्या रखिएगा, याद रखिएगा। फिर आप लोग डेनमार्क के बारे में जान लीजिए। डेनमार्क की ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1616 में हुई और इस कंपनी ने 1620 में त्रिंकोवार तमिलनाडु और 1676 में सेरामपुर बंगाल में अपनी व्यापारिक कंपनियां स्थापित की थी। और सेरामपुर डेनो का प्रमुख व्यापारिक केंद्र था। और आप देखेंगे 1845 में डेन लोगों ने अपनी भारतीय वाणिज्यिक कंपनी को अंग्रेजों को बेच दिया था। किन्हें? अंग्रेजों को बेच दिया। फिर फ्रांसीसी, ये आप देखेंगे सोलह सौ अड़सठ में फ्रैंको केरो के नेतृत्व में सूरत में कारखाने की स्थापना हुई और सोलह सौ उनहत्तर में मरकारा के नेतृत्व में मसूलीपट्टनम में कारखाने की स्थापना हुई। सोलह सौ बहत्तर में एडमिरल हे के नेतृत्व में सेंट थॉमे मद्रास में कारखाने की स्थापना की थी। और लुई चौदहवें के मंत्री कॉलवर्ट द्वारा सोलह सौ चौसठ में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और जैसे कंपेन डेज इंडेज ओरिएंटेल ओरिएंट लेस कहा गया, तो इसे भी नाम याद रखिए। फ्रांस की व्यापारिक कंपनी को राज्य द्वारा विशेष अधिकार तथा वित्तीय संसाधन प्राप्त था, इसलिए इसे एक सरकारी व्यापारिक कंपनी कहा गया, कहा जाता था। और सोलह सौ सड़सठ में फ्रांसिस केरो के नेतृत्व में एक अभियान दल भारत के लिए रवाना होता है और जिसने सोलह सौ अड़सठ में सूरत में अपने व्यापार, पहले व्यापारिक कारखाने की स्थापना की। और आप देखेंगे सोलह सौ उनहत्तर में मरकारा ने गोलकुंडा के सुल्तान से अनुमति प्राप्त कर मसूलीपट्टनम में दूसरी फ्रेंच फैक्ट्री की स्थापना की। और सोलह सौ तिहत्तर में कंपनी के निदेशक फ्रांसिस मार्टिन ने बेलिकोन बेली वेलिकोंडपुर के सूबेदार शेर खां लोधी से परदुर परदुचरी नामक एक गांव प्राप्त किया, जिसे कालांतर में आप लोग पांडिचेरी के नाम से भी जानते हैं। तो याद रखिए सोलह सौ चौहत्तर में बंगाल के सूबेदार शाइस्ता खां द्वारा फ्रांसीसियों को प्रदत्त स्थान पर सोलह सौ नब्बे बानवे को चंद्रनगर की स्थापना की गई और सत्रह सौ एक में पांडिचेरी को पूर्व में फ्रांसीसी बस्तियों का मुख्यालय भी बनाया गया। किनका? फ्रांसीसियों का। फिर आप देखेंगे मार्टिन को भारत में फ्रांसीसी मामलों का महानिदेशक नियुक्त किया गया था। पांडिचेरी के कारखाने में ही मार्टिन ने फोर्ट लुई का निर्माण करवाया था और फ्रांसीसियों ने 1721 में मॉरिशस, 1724 में मालाबार में स्थित माही और सत्रह सौ उनतालीस में कराईकल पर अधिकार कर लिया था। और 1742 के बाद फ्रांसीसी भी व्यापारिक लाभ कमाने की तुलना में राजनीतिक उद्देश्य की पूर्ति की दिशा में सक्रिय हो गए और परिणाम स्वरूप अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के युद्ध के बीच युद्ध प्रारंभ होता है। और अब आप देखिए कि दोनों आपस में सोच रहे होंगे कि हम लौटेंगे, हम लूटेंगे, हम शासन करेंगे और आपस में लड़ जाते हैं।
अंग्रेजी और फ्रांसीसियों के बीच लड़े हुए युद्ध को कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है। और कोरोमंडल समुद्र तट पर स्थित किलाबंद मद्रास और पांडिचेरी क्रमशः अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के सामरिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण बस्तियां थीं। तो ये भी आप लोग समझ लीजिएगा, फ्रांसीसियों का काम खत्म हो जाता है। अब आते हैं ब्रिटिश पर। तो कम अंग्रेजी कंपनी का प्रारंभिक उद्देश्य क्या था, इसका मूल उद्देश्य क्या था? क्योंकि आप देखते हैं कि किसी कंपनी का गठन होता है या आप कहीं किसी काम से जाते हैं तो कोई काम उद्देश्य तो रहता हो उसका। तो इसका काम था या उद्देश्य था व्यापारिक था, ना कि भूभाग पर अधिकार स्थापित करना। यहाँ की आप देखिए कि कंपनी, अंग्रेजी कंपनी वहाँ से यही सोच के आई हुई थी कि हम भारत में जाकर व्यापार करेंगे। शुरुआत में आप देखिए उसका शासन करने का बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं था और वो खुद कहते हैं, इस बात को स्वीकारते हैं। यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों में भारत में सर्वाधिक प्रभाव प्रभावी अंग्रेज रहे हैं और जिनकी सफलता का प्रमुख कारण उनके द्वारा भारत सहित संपूर्ण एशियाई व्यापार के स्वरूप को समझना और व्यापार विस्तार में राजनीतिक एवं सैन्य शक्ति का सहारा लेना इनकी सफलता का कारण बनता है। पंद्रह में लंदन का एक साहसी व्यापारी जॉन मेडेन हॉल स्थल भारत स्थल मार्ग से भारत पहुंचता है, तो इसका नाम जरूर याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे पंद्रह सौ निन्यानवे में इंग्लैंड में एक मर्चेंट एडवेंचर्स नामक दल ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी अथवा the governor and company of merchants of trading into the East Indies, इसका पूरा नाम आप लोगों को याद रखना है, शॉर्ट में इसे ईस्ट इंडिया कंपनी कह देते हैं। दिसंबर सोलह सौ में सोलह सौ में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ टेलर प्रथम ने ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्व के साथ व्यापार के लिए पंद्रह वर्षों के लिए अधिकार पत्र प्रदान कर दिया। और पंद्रह वर्ष बीतने के बाद आप देखेंगे कि पंद्रह सौ नौ में सम्राट जेम्स प्रथम ने कंपनी के व्यापारिक अधिकार को अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया। ये आप देखिए कि कब की बात हो रही, सोलह सौ सोलह पंद्रह सौ नौ की नहीं, सोलह सौ नौ होगा यहाँ, क्योंकि आप देखिए कि उसके बाद ही की तो बात हो रही है। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम समुद्री यात्रा 1601 में जावा, सुमात्रा तथा मलक्का के लिए हुई थी और 1604 में आप देखेंगे कंपनी भारत की ओर बढ़ती है। क्या होती है? बढ़ती है। 1608 में आपको मालूम होगा कि इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम के दूत के रूप में कैप्टन हॉकिंस सूरत पहुंचा और जहां से वह मुगल सम्राट जहांगीर से मिलने आगरा गया। कौन? कैप्टन हॉकिंस। ये भी पूछ लेता है कि किस मुगल सम्राट के समय में इंग्लैंड यात्री राजा कह लीजिए, दूत कह लीजिए, आया हुआ था। कैप्टन हॉकिंस समुद्री भारत रास्ते भारत की भूमि पर कदम रखने वाला, समुद्री रास्ते से, ठीक है, भारत की भूमि पर कदम रखने वाला प्रथम अंग्रेज था। और सम्राट जहांगीर ने हॉकिंस के व्यापार से प्रसन्न होकर, व्यवहार से प्रसन्न होकर उसे आगरा में बसने और तथा 400 की मनसब एवं जागीर प्रदान कर दी। तो जहांगीर ने इसे काफी मदद की। पुर्तगालियों द्वारा सम्राट जहांगीर का कान भरे जाने के कारण सम्राट ने अंग्रेजों को सूरत से निकाल निकल जाने का आदेश दिया और 6 फरवरी 1613 में को जहांगीर की ओर से जारी एक शाही फरमान द्वारा अंग्रेजों को सूरत में व्यापारिक कोठी स्थापित करने की अनुमति प्रदान की जाती है, जो भारत में अंग्रेजों की प्रथम फैक्ट्री थी। कहाँ? सूरत में। फिर आप देखेंगे टॉमस एल एल्डवर्थ के अधीन सूरत में व्यापारिक कोठी की स्थापना हुई। सर थॉमस रो ब्रिटेन के राजा जेम्स प्रथम के दूत के रूप में 18 सितंबर 1615 को सूरत पहुंचता है और 10 जनवरी 1616 से 17 फरवरी 1618 तक रहता है। इस बीच रो ने मुगल दरबार से साम्राज्य के विभिन्न हिस्सों में व्यापार करने तथा दुर्गीकरण की अनुमति प्राप्त की। और आप देखिए ये लोग चतुर थे, अंग्रेज क्या थे? चतुर थे। जहां आप देखिए कि हाथ जोड़ने की नौबत आती थी हाथ जोड़ लेते थे, जहां आप देखिए तेल लगाने की जरूरत पड़ती थी, वो सब एक तरह से समझ रहे हैं आप लोग। और 1619 में तक अहमदाबाद, भड़ोच, बड़ौदा, आगरा में कंपनी के व्यापारिक कारखाने स्थापित हो पाए। और बिना आप देखिए कि यहाँ के जो शासक थे उस समय के, उन्हें खुश किए बिना, उनकी गुलामी किए, जी हुजूर किए बिना कुछ संभव ही नहीं था। तो अंग्रेजों ने इस नीति को अपनाया और उन्हें खुश किया। दक्षिण में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना 1611 में मसूलीपट्टनम, पट्टनम और पेट्टापुली पे, पेत्तोपल्ली में स्थापित किया था। और 1623 में आप देखेंगे अंग्रेजों ने गोलकुंडा के सुल्तान से एक सुनहरा फरमान प्राप्त कर 500 पैकवाड़ा वार्षिक कर अदा करने के बदले गोलकुंडा राज्य में स्थित बंदरगाहों से व्यापार करने का एकाधिकार प्राप्त कर लिया, यानी कि एकाधिकार इनका हो गया यहाँ। 1633 में ईस्वी में पूर्वी तट पर अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना बालासोर बालासोर और हरिहरपुरा में स्थापित किया। 1634 में आप देखेंगे ब्रिटिश संसद द्वारा पारित एक प्रस्ताव द्वारा ब्रिटेन की सभी प्रजा को भारत में व्यापार करने का अधिकार मिल गया। ये याद रखिए 1634 की बात है। इस अधिकार पत्र के बाद इंग्लैंड में एक अन्य प्रतिद्वंदी company English company trading in the East का जन्म होता है और इस कंपनी ने व्यापारिक विशेषाधिकार प्राप्त करने के लिए विलियम विलियम नॉरिस को औरंगजेब के दरबार में भेजा। अब आप समझ रहे हैं कि इतना कंपटीशन था कि हर कोई भारत में आ आना चाह रहा था, यहाँ व्यापार करना चाह रहा था, क्योंकि यहाँ व्यापार करने में फायदा था, समझ रहे हैं आप लोग। और सोलह में फ्रांसीसी डे फ्रांसिस डे नामक अंग्रेज अंग्रेज को चंद्रगिरी के राजा ने चंद्रगिरी के राजा ने राजा से मद्रास पट्टे पर प्राप्त हो गया और यहाँ पर अंग्रेजों ने फोर्ट सेंट जॉर्ज नामक किले की स्थापना की और 1641 में कोरोमंडल तट पर फोर्ट सेंट जॉर्ज कंपनी का मुख्यालय बना। सोलह सौ इकसठ में पुर्तगालियों ने अपनी राजकुमारी कैथरीन ब्रंगाजा का विवाह ब्रिटेन के चार्ल्स द्वितीय से करके बम्बई को दहेज के रूप में दे दिया। तो ये जो आज आप लोग दहेज प्रथा देखते हैं ना, ये बहुत पहले से चल चली जा रही है, ठीक है। तो राजा महाराजा भी देखते थे, आप दहेज देते थे। 1705 में बंगाल में यूरोपीय कंपनियों के व्यापारिक केंद्र है भारत की वर्तमान बाह्य सीमा देखिए आप लोग, दिल्ली, फिर चाहे आप लोग इन्हें पटना, हुगली, ये सभी आप देखिए, सिंधु नदी जा रही है, गोवा, कालीकट, कोचीन, विशाखापत्तनम, गोलकुंडा, तो ये आप समझिए महानदी नदी हो गई है, ये नर्मदा नदी हो गई, बड़ौदा। राजकुमार चार्ल्स ने सोलह सौ अड़सठ में बंबई को 10 पाउंड के वार्षिक किराए पर ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया इसे। और सोलह सौ उनहत्तर से सोलह सौ सतहत्तर तक बंबई का गवर्नर गेराल्ड ऑंगियर ही वास्तव में बंबई का महानतम संस्थापक था। और शाह सूजा ने पुर्तगालियों से नाराज होकर अंग्रेजों को बंगाल में सीमित क्षेत्र में व्यापार की अनुमति प्रदान की, लेकिन एक अंग्रेज डॉक्टर गैब्रियल वोटन के शाह सूजा की लड़, लड़की का सफलतापूर्वक इलाज करने के कारण अंग्रेजों को एक दो जहाजों के साथ बिना चुंगी दिए व्यापार की अनुमति मिली। एक तरह से आप देखिए कि इनकी लड़की का इलाज करने के बदले इन्हें इनाम एक तरह से दिया गया। सोलह सौ इक्यावन में ब्रिजमैन के नेतृत्व में बंगाल के हुगली नामक स्थान पर अंग्रेजी अंग्रेज कारखाना की स्थापना हुई शाह शुजा की अनुमति से। सोलह सौ अंठावन तक बंगाल, बिहार, उड़ीसा और कोरोमंडल की समस्त फैक्ट्रियां फोर्ट सेंट जॉर्ज मद्रास के अधीन आ गई। सोलह सौ सड़सठ में औरंगजेब ने अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार करने की सुविधा हेतु फरमान जारी किया और सोलह सौ बहत्तर में बंगाल के मुगल सूबेदार शाइस्ता खां के आदेश द्वारा अंग्रेजों को मिलने वाली व्यापारिक सुविधा को बहाल कर दिया गया। क्या कर दिया गया? बहाल कर दिया गया। और विलियम हेजेज बंगाल का प्रथम गवर्नर बनता है, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। विलियम हेजेज बंगाल का प्रथम गवर्नर बन था। और सोलह सौ छियासी में हुगली को लूटने के कारण अंग्रेजों का मुगल से प्रथम संघर्ष होता है, जिसमें मुगलों ने उन्हें हुगली से निष्कासित कर दिया और अंततः एक लाख पचास हजार रुपया मुआवजा दे लेकर मुगलों ने अंग्रेजों को पुनः व्यापार करने की अनुमति प्रदान कर दी। और आप देखिए कि अंग्रेज अपनी हार मान भी लेते थे, हमसे गलती हो गई, समझौता कर लीजिए, समझ रहे हैं आप लोग।
और फरवरी सोलह सौ नब्बे में कंपनी के अधिकारियों चौरनॉक के नेतृत्व में और मुगल सरकार के बीच समझौता हो जाने के पर जॉब चारनाक को बंगाल में कंपनी के एजेंट के रूप में नियुक्त किया गया। और 10 फरवरी सोलह सौ इक्यानवे को जॉब चार्नॉक ने सुता सुतानाती में अंग्रेजी अंग्रेज फैक्ट्री की स्थापना की। फिर आप देखेंगे सोलह सौ अंठानवे से निन्यानवे में बंगाल के सूबेदार अज्जू मुस्सान की अनुमति के बाद कंपनी को बारह सौ रुपये देने का सुतानाती गोविंदपुर और कलकत्ता की जमींदारी प्राप्त हो गई। एक तरह से आप कहिए कि बदले में कि हम इतना ये पैसा दे रहे हैं और आप हमें ये जमींदारी यहाँ की व्यवस्था उपलब्ध करवा दीजिए। कंपनी को कलकत्ता, गोविंदपुर और सुतानाती गांव की जमींदारी जमींदार इब्राहिम खां से मिली और कलकत्ता, गोविंदपुर, सुतानाती को मिलाकर ही आधुनिक कलकत्ता की नींव जॉब चार्नोक ने डाली और कालांतर में कलकत्ता में फोर्ट विलियम की नींव पड़ी। 1700 में स्थापित फोर्ट विलियम का प्रथम गवर्नर सर चार्ल्स आयर को बनाया गया था और इसी समय बंगाल को मद्रास से स्वतंत्र प्रेसिडेंसी बना दिया गया। औरंगजेब ने 1701 में भारत में रहने वाले सभी यूरोपियन को गिरफ्तार करने का आदेश दिया और पटना कासिम बाजार के अंग्रेजी कंपनी कर्मचारी बंदी बना लिए गए। और आप देखेंगे नई और पुरानी ईस्ट इंडिया कंपनी को आपस में विलय करने का निर्णय बारह बाईस जुलाई 1702 को लिया गया और संयुक्त कंपनी का नाम रखा गया the United Company of Merchant of England trading to the East India Indies. ठीक है, तो इसका भी याद रखिए, पहले अलग अलग थी, इन्हें एक कर दिया जाता है। 22 जुलाई 1702 को। 1715 में कंपनी द्वारा मुगल दरबार में जॉन सरमन की अध्यक्षता में एक शिष्टमंडल भेजना कंपनी के इतिहास की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना थी। और ब्रिटिश दूत मंडल में Edward Stephenson, William Hamilton surgeon तथा ख्वाजा सेहुर्द आर्मीनियन सुभासिया शामिल थे इसमें। ये नाम भी याद रखिएगा। सर्जन हैमिल्टन ने बादशाह को एक भयानक बीमारी से मुक्ति दिलाई। परिणाम स्वरूप खुश होकर फर्रुखसियर ने बंगाल, हैदराबाद और गुजरात के सूबेदारों के नाम तीन फरमान जारी किए। कंपनी का मैग्ना कार्टा इसे ही कहते हैं आप लोग। बंगाल में तीन हजार रुपये वार्षिक कर अदा करने पर कंपनी को उसके समस्त व्यापार में सीमा शुल्क से मुक्त कर दिया गया और इस फरमान द्वारा कंपनी को कलकत्ता के आसपास के अड़तीस गांवों को खरीदने का अधिकार भी मिल जाता है। और फर्रुखसियर द्वारा दिए गए फरमान द्वारा बंबई में ढाई ढाले गए सिक्कों को समूचे मुगल साम्राज्य में चलाने के लिए छूट भी मिल गई। एक तरह से आप समझिए कि आप किसी गांव में जाते हैं या किसी राज्य में जाते हैं, किसी जिले में जाते हैं, किसी देश में जाते हैं, वहाँ पहले आप लोग व्यापार करते हैं, उसके बाद आप देखिए अपनी शक्तियाँ बढ़ाने लगते हैं, अपना व्यापार बढ़ाने लगते हैं और एक दिन ऐसा आता है कि आप लोग वहाँ के राजा बन जाते हैं, शासन करने लग जाते हैं। तो अंग्रेजों ने भी ऐसा ही किया।
क्या किया? ऐसा ही किया। अब बंगाल के बारे में जान लीजिए। औरंगजेब की डेथ के बाद यानी कि मौत के बाद, मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य का क्रमिक पतन और विघटन प्रारंभ हो गया। यानी कि यहाँ से मुगलों की साम्राज्य की पतन यानी कि आप देखिए गिरावट होना प्रारंभ हो जाता है। परवर्ती मुगल काल में राजनीतिक अव्यवस्था के दौर में दरबारी दलबंदी और षड्यंत्र का लाभ उठाकर अनेक क्षेत्रीय शक्तियों ने स्वतंत्र राज्यों की स्थापना की। और जैसा कि आप सभी भी जानते भी हैं कि जब शासक या फिर आप देखिए परिवार को ही ले लीजिए, जब पिता कमजोर पड़ता है तो जितने उसके बेटे होते हैं वो अलग अलग भगने लगते हैं। तो ऐसा इन्हीं के साथ हुआ। बंगाल एक सूबा ऐसा सूबा था जो पहले सबसे पहले मुगल साम्राज्य से स्वतंत्र हुआ और सर्वप्रथम ब्रिटिश शासन के अधीन भी हुआ। आज़ादी भी पाई इसने, आप देखिए, और मुगलों से, और आप देखिए तुरंत उसके ब्रिटिश शासन के अधीन हो जाता है सबसे पहले। मुर्शिद कुली खां, ये आप देखेंगे 1700 से सत्तर सत्रह सौ सत्ताईस तक रहता है बंगाल का है शासक। सुजाउद्दीन 1727 से सत्रह सौ उनतालीस तक, सरफराज सत्रह सौ उनतालीस से सत्रह सौ चालीस तक, अली वर्दी खां ये 1740 से सत्रह सौ चौवन तक, सिराजुद्दौला सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ सत्तावन तक, मीर जाफर ये आप देखेंगे सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ क्लाइव का जयकाल, मीर कासिम ये सत्रह सौ साठ से सत्रह सौ तिरसठ तक, फिर मीर जाफर ये सत्रह सौ तिरसठ से पैंसठ तक, नजबुद्दौला ये सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ तक, और सैफुद्दौला ये सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ सत्तर तक, मुबारकुद्दौला मुबारकुद्दौला ये सत्रह सौ सत्तर से सत्रह सौ पचहत्तर तक। मुर्शिद कुली खां की अगर हम लोग बात करें सबसे पहले किसकी, मुर्शिद कुली खां, तो मुगलकालीन सूबों में बंगाल सबसे धनी प्रांत था और आज भी आप देखते हैं बंगाल काफी महत्वपूर्ण है। औरंगजेब की मृत्यु के बाद बंगाल मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में पूर्ण स्वतंत्र हो जाता है, आजाद हो जाता है। मुर्शिद कुली खां ने 1719 में बंगाल की राजधानी को ढाका से हटाकर मुर्शिदाबाद में स्थानांतरित किया और मुर्शिद कुली खां ने बंगाल में नई भू राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत किसानों को तगावी ऋण प्रदान किया और बंगाल में इजारीदारी प्रथा को बढ़ावा दिया। और मुर्शिद कुली खां स्वतंत्र होने के बाद भी मुगल सम्राट के प्रति निष्ठा जताते हुए उन्हें वार्षिक कर और नजराना भेंट भी दिया देता रहता था, क्योंकि वह मुगलों का विश्वास अपने ऊपर बनाए रखना चाहता था। ये स्वतंत्र भली हो चुका था, लेकिन आप देखिए जो मुगल थे उनका जो भी वंशज रहा होगा औरंगजेब के बाद जो भी शासक रहे होंगे, उन्हें ये हर्जाना एक तरह से कार कर भी टैक्स भी देते रहते थे हर हर साल। सुजाउद्दीन ए सत्रह सौ सत्ताईस में मुर्शिद कुली खां की मृत्यु के बाद सुजाउद्दीन अंगला बंगाल का नवाब बनता है।
और सुजाउद्दीन के प्रमुख प्रशासनिक सलाहकारों में शामिल थे राय ए रायन, अलाम अलामचंद वित्त विशेषज्ञ था, जगत सेठ फतेहचंद ए साहूकार था, अली वर्दी खां और हाजी अहमद खां। सुजाउद्दीन ने अलीवर्दी खां को सत्रह सौ उनतालीस में बिहार का नायब नाजिम नियुक्त किया। इसी समय सुजाउद्दीन की मौत हो जाती है, डेथ हो जाती है। फिर आप देखेंगे आलम उद दौला हैदर जंग सरफराज खां। सुजाउद्दीन के बाद उसका पुत्र आलम उद दौला हैदर जंग सरफराज खां तेरह मार्च सत्रह सौ उनतालीस को बंगाल का नवाब बनता है। सरफराज की प्रशासनिक कार्यों के प्रति निष्क्रियता और अयोग्यता के कारण शीघ्र ही बंगाल में एक क्रांति हुई और अलीवर्दी खां के नेतृत्व में हुई इस क्रांति में हाजी अहमद और जगत सेठ भी शामिल थे। 1740 में राजमहल के समीप लड़े गए घेरिया के युद्ध में सरफराज खां बुरी तरह पराजित हो जाता है। इस तरह के युद्धों के बारे में और डेट के बारे में याद रखा करिएगा, क्योंकि और किन किन के बीच हुआ है ये भी याद रखा करिएगा, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में पूछ लेता है। और इस तरह के क्वेश्चंस आप देखिए वनडे एग्जाम के लिए तो फेवरेट क्वेश्चंस माने जाते हैं। फिर अली वर्दी खां आता है, ये बंगाल का अगला नवाब अली वर्दी खां हुआ और अली वर्दी खां ने मुगल शासकों को दी जाने वाली नजराने की राशि में कटौती की और प्रतिवर्ष दिया जाने वाला नजराना समाप्त कर दिया और इस प्रकार मुगल सम्राट की औपचारिक प्रभुत्ता भी समाप्त हो जाती है बंगाल से। अलीवर्दी ने अंग्रेजों और फ्रांसीसियों की स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगाते हुए क्रमशः कलकत्ता और चंदनगर की अपनी अपनी बस्तियों के किलेबंदी का विरोध किया। और अलीवर्दी खां के शासनकाल के अंतिम दिनों में अंग्रेजों ने कलकत्ता की किलेबंदी प्रारंभ कर दी और सत्रह सौ छप्पन में जलशोथ की बीमारी से अलीवर्दी खां की मौत हो जाती है। अलीवर्दी खां ने यूरोपियों के बारे में कहा था कि यदि उन्हें ना छेड़ा जाए तो वो शहद देंगे और यह छेड़ा जाए तो काट काट कर मार डालेंगे, और ऐसा हुआ भी। अलीवर्दी की मृत्यु के बाद उनका नाती सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बनता है। सिराजुद्दौला की अगर बात करें तो अलीवर्दी के बाद उसका नाती सिराज सिराज 10 अप्रैल 1756 को बंगाल का नवाब बनता है। सिराजुद्दौला की राज्य राजगद्दी के प्रतिद्वंदी और विरोधी में प्रमुख थे पूर्णिया के नवाब शौकत जंग, चचेरा भाई था इनका। सिराज की मौसी घसीटी बेगम, उनका सेनापति मीर जाफर अलीवर्दी का दमाद था ये। और आप देखेंगे इन्हीं ने षड्यंत्र रचा इनके खिलाफ। सिराज का अंग्रेजों से संबंध कड़वाहट भरा था, यानी कि अच्छे संबंध नहीं थे, जिसके लिए कई कारण जिम्मेदार थे, जिनमें प्रमुख कारण ये है नवाब के राज्यारोहण के समय उसे उचित सम्मान या उपहार कंपनी द्वारा ना देना, नवाब को कंपनी द्वारा कासिम बाजार फैक्ट्री के निरीक्षण की अनुमति न मिलना, नवाब की अनुमति के बिना फोर्ट विलियम की किलेबंदी की सुदृढ़ करना, मजबूत करना, कलकत्ता कलकत्ता का अधिकार 15 जून 1756 करने हेतु नवाब ने स्वयं आक्रमण का नेतृत्व किया। कलकत्ते के गवर्नर ड्रेक को ज्वारग्रस्त फुल्टा द्वीप में शरण लेनी पड़ी और मिस्टर हॉलवेल अपने कुछ सहयोगियों के साथ नवाब के समक्ष आत्मसमर्पण कर देते हैं।
और 20 जून को फोर्ट विलियम के पतन के बाद सिराज ने बंदी बनाए गए 440 कैदियों को, जिसमें स्त्री और बच्चे भी थे, को एक घुटन युक्त अंधेरे कमरे में बंद कर दिया। और 21 जून को प्रातः काल एक कमरे में केवल 21 व्यक्ति ही जीवित बचे, जिसमें अंग्रेजी अधिकारी हॉलवेल भी शामिल था। और अंग्रेज इतिहासकारों ने 20-21 जून की इस घटना को काल कोठरी की त्रासदी की संज्ञा दी। ये भी आप लोग याद रखिएगा, काल कोठरी की त्रासदी काफी चर्चा में है। क्या है वो इतिहास में आप देखेंगे मानी जाती चर्चित घटना। अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता पर पुनः अधिकार करने के लिए अक्टूबर सत्रह सौ छप्पन में मद्रास से रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में सैनिक अभियान को कलकत्ता भेजा गया। इस सैनिक अभियान में एडमिरल वाटसन क्लाइव का सहायक था। क्लाइव ने पहले बजबज, फिर दो जून सत्रह सौ सत्तावन को कलकत्ता पर अधिकार कर लिया। क्लाइव के बढ़ती प्रभाव से भयभीत नवाब ने संधि का प्रस्ताव रखा। यहाँ से आप देखिए कि अंग्रेज क्या होने लगे, शक्तिशाली होने लगे। और नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को कंपनी और नवाब सिराज के मध्य संपन्न अली नगर की संधि की शर्तों के अनुसार नवाब ने मुगल बादशाह द्वारा कंपनी को प्रदत्त समस्त व्यापारिक सुविधाओं को स्वीकार कर लिया। यहाँ से नवाब झुकना शुरू हो जाते हैं। अलीनगर की संधि आप लोगों को जरूर याद रखनी है, कंपनी और नवाब सिराज के बीच हुई थी ये सत्रह सौ सत्तावन में। और इनमें आप देखेंगे जिन कंपनी अंग्रेजी फैक्ट्रियों पर नवाब ने कब्जा किया हुआ था को वापस करने हुए हर्जाना भी दिया गया। अंग्रेजों को सिक्का ढालने एवं कलकत्ते में किलेबंदी का भी अधिकार मिल गया, मिल गया। और 18 अगस्त सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों ने कलकत्ता में अपनी टकसाल स्थापित कर ली। बंगाल स्थित फ्रांसीसी बस्ती चंदनगर पर अधिकार कर कंपनी ने नवाब से कहा कि वे फ्रांसीसियों को बंगाल से बाहर निकाल दें, और जिसे नवाब को मानना भी पड़ा। क्या करना पड़ा? न, मानना भी पड़ा। और नवाब करते क्या, इनके पास ऑप्शन भी तो नहीं था। फिर आप देखते हैं प्लासी का युद्ध होता है, और इस प्लासी का युद्ध भी काफी महत्वपूर्ण है, इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये सत्रह सौ सत्रह सौ सत्तावन की घटना है। कब की? सत्रह सौ सत्तावन की। वर्तमान में प्लासी नदिया जिले में गंगा नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा। प्लासी के युद्ध में अंग्रेजी सेना ने क्लाइव के नेतृत्व में हिस्सा लिया और दूसरी ओर नवाब की सेना का नेतृत्व तीन राजद्रोही मीर जाफर, यार लतीफ और यार लतीफ खां और राय दुर्लभ ने किया था। राजद्रोही, आप समझ रहे हैं, राजद्रोही मतलब राजा के खिलाफ इन्होंने एक तरह से षड्यंत्र रचा, और अब आप सोचिए कि अपने ही देश राज्य के खिलाफ रहे। सत्रह जून सत्रह सौ सत्तावन को दोनों सेनाएं आमने सामने हुई। नवाब की सेना का वफादार सिपाही मीर मदान और मोहनलाल मैदान में लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए। इन्होंने अपनी एक तरह से कर्तव्य निभाया। सिराज की सेना की तीनों धोखेबाज सेनापति युद्ध क्षेत्र में एक भी गोला दागे बगैर वापस आ गए। सेना छिन्न भिन्न देखकर नवाब घबराकर अपने महल की ओर भागा और अंततः उसकी हत्या कर दी जाती है। और पहले ही अब अंग्रेजों ने इनसे षड्यंत्र कर लिया था।
अट्ठारह अट्ठाईस जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया और आप देखिए कि गद्दारी का इन्हें इनाम भी मिल गया। प्लासी के युद्ध के परिणाम परिणाम के संबंध में यदुनाथ सरकार ने कहा है कि तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को भारत में मध्यकालीन युग का अंत हो गया और आधुनिक युग का शुभारंभ हो गया। प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल में ल्यूक स्क्राफ्टन को नवाब के दरबार में अंग्रेज रेजिमेंट नियुक्त किया गया। मीर जाफर ने अंग्रेजों को तीन करोड़ रुपए का घूस दिया और क्लाइव को युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में सैंतीस हजार माफ करिए सैंतीस लाख सत्तर हजार आठ सौ तैंतीस पाउंड प्राप्त हुए। अब आप समझ सकते हैं कि बदले में राजा ने नवाब ने कितना इन्हें दिया। मीर जाफर, ये बंगाल में अगर मीर जाफर की बात करें, तीस जून सत्रह सौ सत्तावन को क्लाइव ने मुर्शिदाबाद में मीर जाफर को बंगाल के नवाब के पद पर आसीन कराया। बंगाल की नवाबी प्राप्त करने के उपलक्ष्य में मीर जाफर ने कंपनी को चौबीस परगना की जमींदारी पुरस्कार के रूप में दे दी। अब आप देखिए यहाँ से अंग्रेजों पर निछावर करने लगे एक तरह से। मीर जाफर ने अंग्रेजों को उनकी सेवा के बदले ढेर सारा पुरस्कार दिया और क्लाइव को उसने दो लाख चौंतीस हजार पाउंड की व्यक्तिगत भेंट, पचास लाख रुपए सेना और ना, नाविकों को पुरस्कार के रूप में बंगाल की सभी फ्रांसीसी बस्तियों को जाफर ने अंग्रेजों को सौंप दिया। और कालांतर में मीर जाफर के अंग्रेजों से संबंध अच्छे नहीं रहे, क्योंकि नवाब के प्रशासनिक कार्यों में अंग्रेजों का हस्तक्षेप अधिक बढ़ गया और साथ ही मीर जाफर ने चिनसुरा स्थित डचों के साथ अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र करने लगा और अंग्रेजी सरकार के खर्च में दिन प्रतिदिन हो रही बेतहाशा वृद्धि और उसे पूरा न कर पाने के कारण मीर जाफर ने अक्टूबर सत्रह सौ साठ में अपने दामाद मीर कासिम के पक्ष में सिंहासन त्याग दिया और क्लाइव के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते करने हेतु मीर जाफर ने तत्कालीन तत्कालीन मुगल बादशाह आलमगीर द्वितीय से क्लाइव को उमरा की उपाधि और चौबीस परगने की जमींदारी प्रदान की। फिर आप देखिए मीर कासिम, मीर कासिम अलीवर्दी के उत्तराधिकारी में सर्वाधिक योग्य था और मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया जा, जाना इतिहास में द्वितीय क्रांति के रूप में विख्यात है। नवाब नवाबी पाने के बाद कासिम ने बेंसी टार्ट टार्ट को पाँच लाख, हॉलवेल को दो लाख सत्तर हजार और कर्नल किलौड़ को चार लाख रुपए उपहार के रूप में दिए। मीर कासिम ने बिहार के नवाब सूबेदार नारायण राम नारायण को उनके उसके पद से बर्खास्त कर उसकी हत्या करवा दी, क्योंकि वह बिहार के आय और व्यय का ब्यौरा देने के लिए तैयार नहीं था। सैन्य व्यवस्था में सुधार करने के उद्देश्य से मीर कासिम ने अपनी सैनिकों की संख्या में वृद्धि की, साथ ही उन्होंने यूरोपीय ढंग से प्रशिक्षित किया उन्हें और इससे अपनी सेना को गुरगीन खान नामक आर्मीनियाई के नियंत्रण में रखा। सत्रह सौ सत्रह में मुगल बादशाह द्वारा प्रदत्त व्यापारिक फरमान का इस समय बंगाल में दुरुपयोग देखकर नवाब मीर कासिम ने आंतरिक व्यापार पर सभी प्रकार के शुल्कों की वसूली बंद करवा दी।
और सत्रह सौ बासठ में मीर कासिम द्वारा समाप्त की गई व्यापारिक चुंगी और कर का लाभ अब भारतीयों को भी मिलने लगा। और पहले यह लाभ सत्रह सौ सत्रह के फरमान द्वारा केवल कंपनी को ही मिलता था। कंपनी के नवाब कंपनी ने नवाब के इस निर्णय को अपने विशेष अधिकार की अवहेलना के रूप में लिया। परिणाम स्वरूप संघर्ष की शुरुआत हो जाती है। अभी तक आप देखिए केवल अंग्रेज ही फायदा उठा रहे थे और फिर आप देखिए भारतीय अगर इसका फायदा उठाने लगे तो अंग्रेजों के पेट में जलन तो होगी ही। सत्रह सौ तिरसठ में मीर कासिम को कंपनी ने बर्खास्त कर मीर जाफर को पुनः बंगाल का नवाब बना दिया। एक आ, मुझे लगता है ये सभी घटनाएं आपको देखकर एक बात समझ में आ रही होगी। आज के समय आप लोग पाकिस्तान की राजनीति की तुलना कर लीजिए इससे, तो मुझे लगता है बेहतर आप लोग याद रख पाएंगे। अगर पाकिस्तान में आपको राजनीति करना है, आपको कोई पद चाहना है, चाहे वो प्रधानमंत्री खुद ना हो, तो आपको सैनिकों, वहाँ सेना अध्यक्ष की गुलामी करनी होगी, सेना अध्यक्ष की आप लोगों को बात माननी होगी। इसके कई उदाहरण आपको देखने को मिलेंगी कि कई बार सेना की अगर अनदेखी कर दी जाती है सेना प्रमुख की, तो वो तख्ता पलट करवा देते हैं, वो जेल में डलवा देते हैं, फांसी तक दिला देते हैं। आप देखिए कि अभी इमरान खान को, इमरान खान सेना के हस्तक्षेप के बाद ही यहाँ के प्रधानमंत्री बने थे और सेना के हस्तक्षेप के बाद ही इन्हें हटाया गया है। और शहबाज शरीफ आप देख रहे हैं कि सेना की काफ़ी गुलामी कर रहे हैं तो उसे बना दिया गया। और यहाँ की सेना का डायरेक्ट इनडायरेक्ट देखिए राजनीति में हस्तक्षेप रहता है। हमारे देश की सेना अलग है, भारत की क्या उनका कर्तव्य है जो देश की रक्षा करना, लोगों की रक्षा करना, वो अपना कर्तव्य बहुत बेहतर तरीके से निभाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। अंग्रेजों द्वारा बार बार पराजित होने के कारण मीर कासिम ने एक सैनिक गठबंधन बनाने की दिशा में प्रयास किया और कालांतर में मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मीर कासिम से मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध एक सैन्य गठबंधन का निर्माण किया। और इसके बाद ही आप देखेंगे बक्सर का युद्ध होता है सत्रह सौ चौंसठ में। कब? सत्रह सौ चौंसठ में। बक्सर के मैदान में अवध के नवाब अवध के नवाब मुगल सम्राट मीर कासिम की संयुक्त सेना और दूसरी ओर आप देखेंगे अंग्रेजी अंग्रेजी सेना हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में पहुंची और शीघ्र ही हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने बक्सर के युद्ध को जीत लिया। इसका देखिए अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व करता रहता है, इसे भी आप लोग याद रखना चाहिए आपको। और प्लासी के युद्ध ने अंग्रेजों की प्रभुत्ता बंगाल में स्थापित की और परंतु बक्सर के युद्ध ने कंपनी को एक अखिल भारतीय शक्ति का रूप दे दिया। अब आप देखिए एक छत इनका राज हो जाता है यहाँ। बक्सर के युद्ध में पराजित होने के बाद शाह आलम जहां पहले ही अंग्रेजों की शरण में आ गया था, वहीं अवध के नवाब ने कुछ दिनों तक अंग्रेजों के विरुद्ध सैनिक सहायता हेतु भटकने के बाद मई सत्रह सौ पैंसठ में अंग्रेजों के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया, क्योंकि ये कमजोर पड़ चुके थे। फिर आप देखेंगे पाँच फरवरी सत्रह सौ पैंसठ को मीर जाफर की मृत्यु के बाद कंपनी ने उसके पुत्र नजमुद्दौला को अपने संरक्षण में बंगाल का नवाब बनाया। और अब एक तरह से आप देखिए सभी नवाब कठपुतले हो गए अंग्रेजों के। मई सत्रह सौ पैंसठ में क्लाइव पूरी दूसरी बार बंगाल का गवर्नर बनकर आता है और आते ही उसने शाह आलम और सुजुद्दा सुजा शुजाउद्दौला से संधि की। और 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को क्लाइव ने मुगल बादशाह शाह आलम से इलाहाबाद की प्रथम संधि की। और जिसमें शर्तें क्या थी? इलाहाबाद की संधि आप लोगों को याद रखना चाहिए किन के बीच हुई थी? क्लाइव और मुगल बादशाह शाह आलम के। मुगल बादशाह ने बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी कंपनी को सौंप दी और कंपनी ने अवध के नवाब से कड़ा और मानिकपुर छीनकर मुगल बादशाह को दे दिया। एक फरमान द्वारा बादशाह शाह आलम ने नजमुद्दौला को बंगाल का नवाब स्वीकार कर लिया। कंपनी ने मुगल बादशाह को वार्षिक 26 लाख रुपए देने का स्वीकार किया। तो आप समझ सकते हैं कि क्या हाल रहा होगा। बंगाल में द्वैध शासन। द्वैध शासन का सीधा सा मतलब समझिए, दो तरह का शासन, जिसमें आमदनी किसी और के पास हो और आप देखिए कि खर्च किसी और के पास हो। जैसे घर का आप लोग समझ लीजिए, परिवार का मान लीजिए, आप देखिए कि जो पैसा आता हो ये किसी और मेंबर के पास आता हो और घर की देखभाल करना, सबका ख्याल रखना किसी और व्यक्ति के पास हो, तो इसी तरह का द्वैध शासन बंगाल में शुरू होता है। मुगल काल में प्रांतीय प्रशासन में दो प्रकार के अधिकारी होते थे, जिनमें सूबेदार जिन्हें जिसे निजाम भी कहा जाता था और का काकार इसका कार्य सैनिक, प्रतिरक्षा, पुलिस और न्याय प्रशासन से जुड़ा था। और दूसरा प्रांतीय स्तर का श्रेष्ठ पद दीवान था, जो राजस्व, वित्त व्यवस्था की देखरेख करता था। ये दोनों अधिकारी एक दूसरे पर नजर रखते थे और मुगल बादशाह के प्रति उत्तरदायी होते थे। तब तो तब तक तो ठीक है कि आप देखिए दोनों अधिकारी मुगल बादशाह के प्रति जवाबदेही हैं, लेकिन प्रॉब्लम तब खड़ी होती है जब आप देखेंगे कि जो निजाम है, ये आप देखिए कि मुगल बादशाह के पास से उत्तरदायी हो, उसके उसकी देखरेख में काम करता हो, लेकिन जो दीवान हो वो आप देखिए अंग्रेजों के अंडर में काम करता हो। यानी कि जो माल आ रहा है वो अंग्रेज ले जा रहे हैं, वहाँ जो आप देख रहे हैं कि प्रशासन देखना है, सैनिक कार्य देखना है, प्रतिरक्षा देखना है, पुलिस व्यवस्था देखनी है, न्याय प्रशासन देखना है, ये सभी बादशाह के अंडर में। और बादशाह कहाँ से पैसा लाए इनके लिए? इलाहाबाद की संधि के बाद अंग्रेजों को 26 लाख रुपए वार्षिक देने के बदले दीवानी का अधिकार तथा तिरपन लाख रुपए बंगाल के नवाब को देने पर निजामत का अधिकार प्राप्त हुआ। और दीवानी और निजामत दोनों अधिकार प्राप्त कर लेने के बाद ही कंपनी ने बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत की। द्वैध शासन का जनक लियो नेस कार्टेज को माना जाता है और बंगाल में इसकी शुरुआत क्लाइव ने की थी। किसने? क्लाइव ने की थी। द्वैध शासन का जनक किसे मानते हैं? लियोनिस कार्टिस को। और बंगाल की में इसकी शुरुआत किसने की? क्लाइव ने। द्वैध शासन जिसकी शुरुआत बंगाल में सत्रह सौ पैंसठ से माना जाता है, इसके अंतर्गत कंपनी ने दीवानी और निजाम निजामत के कार्यों का निष्पादन भारतीयों के माध्यम से करती थी। लेकिन जो वास्तविक लेकिन जो वास्तविक शक्ति थी ये आप देखेंगे कि शक्ति कंपनी के पास होती थी। किसके पास होती थी? कंपनी के पास होती थी वास्तविक शक्ति। एक तरह से आप लोग आज के समय के राष्ट्रपति को मान लीजिए। आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति के पास नाममात्र की सब शक्तियां होती हैं, बस दिखा देते हैं कि सभी काम राष्ट्रपति के नाम से हो रहे हैं। कंपनी और नवाब दोनों द्वारा प्रशासन की व्यवस्था को ही बंगाल में द्वैध शासन कहा गया और जिसकी विशेषता थी उत्तरदायित्व रहित अधिकार और अधिकार रहित उत्तरदायित्व। शीघ्र ही बंगाल में द्वैध शासन के दुष्परिणाम दिखने को मिले। समूचे बंगाल में अराजकता फैलती, अव्यवस्था फैलने लगी, भ्रष्टाचार का माहौल बन गया। और फरवरी 1765 में क्लाइव ने बंगाल के नवाब नजमुद्दौला से संधि की और जिसमें शर्तें इस प्रकार थीं: बंगाल में प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति का अधिकार कंपनी को होगा, साथ ही नवाब की सेना को लगभग समाप्त कर दिया गया। बंगाल के नवाब के साथ संधि के बाद बंगाल में द्वैत शासन की शुरुआत होती है। अल्पायु नवाब ने मोहम्मद रजा खां को नायब सूबेदार नियुक्त किया। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंग्लैंड की संसद में द्वैध शासन के बारे में कहा कि मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं कि विश्व में कोई भी ऐसी सभ्य सरकार नहीं, नहीं रही जो इतनी भ्रष्ट, विश्वासघाती और लोभी हो जितना कि भारत में कंपनी की सरकार है। क्लाइव ने खुद बंगाल की अव्यवस्था के बारे में कहा है कि मैं केवल इतना ही कहूंगा कि अराजकता, अव्यवस्था, भ्रष्टाचार और शोषण का जैसा दृश्य बंगाल में था वैसा ना तो किसी देश में देखा है और ना ही सुना हो गया, और ऐसे अन्याययुक्त और लोभपूर्ण ढंग से इतने लाभ कभी प्राप्त नहीं किए गए हैं। तो आप देखिए उनकी अधिकारी ही कह रहे हैं, खुद कह रहे हैं कि अंग्रेज जो थे, कंपनी थी, ये आप देखिए लूट रही थी एक तरह से। ये कुछ परिचय हैं व्यक्तियों के। अल्वे अल्वरेज कैब्राल ये द्वितीय पुर्तगाली अभियान के नेतृत्व करता था। बार्थोलोमियो डियाज ये सर्वप्रथम आप देखेंगे 1486 में आसाम द्वीप की खोज की थी। अल्मेडा प्रथम पुर्तगाली गवर्नर था, ब्लू वाटर पॉलिसी की इसने खोज की थी एक तरह से। जॉन मेडन हॉल स्थल मार्ग से भारत आने वाला प्रथम ब्रिटिश नागरिक था ये। गेराल्ड ओंगियर ये बम्बई का वास्तविक संस्थापक था। चार्ल्स हायर ये फोर्ट विलियम का प्रथम गवर्नर था। विलियम हेजेज ये आप देखें बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था, गवर्नर था। जॉब चार्नाक ये कलकत्ता का वास्तविक संस्थापक था। फ्रैंको मार्टिन ये पौंडीचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर था। फ्रांसिस डे ये मद्रास का वास्तविक संस्थापक था। कहाँ का? मद्रास का। अब्दुल मनीद ये वास्को डी गामा को गुजराती का गुजराती पथ प्रदर्शक था। कॉलवर्ट लुई चौदहवा का मंत्री जिसने जिसके प्रयास से चौदह सौ सोलह सौ चौसठ में फ्रांसीसी कंपनी स्थापित हुई। राय दुर्लभ बिहार का दीवान एवं नवाब का कोषाध्यक्ष था। मीर मदान मोहन लाल नवाब के वफादार सेनापति और सलाहकार थे। शौकत जंग शौकत जंग ये सिराज का चचेरा भाई और पूर्णिया का नवाब था। सिराज ने इसे मनिहारी के युद्ध में पराजित कर मार डाला था। घसीटी बेगम ये सिराज की मौसी थी। कौन थी? सिराज की मौसी थी। जगत सेठ बंगाल का प्रसिद्ध बैंकर एवं सबसे धनी व्यक्ति था और भ्रष्टता के कारण सिराज द्वारा अपमानित हुआ था ये। अमीचंद नवाब और अंग्रेजों के मध्य होने वाले षड्यंत्र का मुख्य सूत्रधार था ये और जिसकी हत्या क्लाइव द्वारा कर दी गई थी। गुरगीन खां ये मीर कासिम की सेना को यूरोपीय ढंग से प्रशिक्षित करने वाला आर्मीनियाई अधिकारी था। मोहम्मद तकी खां ये सैन्य प्रशिक्षण के क्षेत्र में मीर कासिम की सहायता की थी। वाल्टर विनहार्ड उर्फ समरो ये मीर कासिम की सेना को यूरोपीय ढंग से प्रशिक्षित करने वाला जर्मन सैन्य अधिकारी था। कौन सा? जर्मन सैन्य अधिकारी था। और इस तरह से आप देखेंगे यूरोपीय वाणिज्यिक कंपनियों का भारत में आगमन वाला चैप्टर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है। इस पर हम लोगों ने गहन अध्ययन किया है एक तरह से। चलिए तो आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। कुछ सुधार करना हो तो सुधार कर सकते हैं, सलाह देनी हो तो उसे बताइए आप लोग। अगली क्लास में हम लोग भारत में ब्रिटिश राज्य की स्थापना पर बात करेंगे और उसके बारे में विस्तार से बात करेंगे हम लोग, ठीक है।